Jai Hind, नमस्कार, मैं हूं अजय और ये जो है मलेशियन साल की चौखट है, ठीक है, साल वुड की चौखट है और ये जो है जामुन की चौखट है। तो इन दोनों के बीच में सारी detail बातें बताऊंगा, इनका price बताऊंगा और कहां पे आप यूज कर सकते हैं जामुन की चौखट, सारी detail बातें आपसे शेयर करूंगा इस video में। Video को कंप्लीट देख लीजिएगा तो आपको नॉलेज हो जाएगी कि आपको kam budget mein jamun ki chaukhat use करनी है। ये मलेशियन साल की सबसे हाई क्लास लकड़ी है, जिसको एम आर बोलते हैं, उबा वगैरह भी बोलते हैं। तो एम आर उबा सब एक ही में आती हैं और सबसे टॉप है मलेशियन की और मलेशियन साल है ये और इनकी लाइफ भी बहुत अच्छी है और ये लकड़ी जो है ऐठती बैठती नहीं है, हल्की हल्की सी चिटकन आती है जब लकड़ियाँ सूखती हैं या नहीं भी सूखती हैं, सूख चुकी होती हैं तब भी हल्की हल्की सी चिटकन आती है। मलेशियन साल हो, कपूर साल हो, देसी साल हो या कोई भी लकड़ी हो दुनिया की, चिटकन उसमें आती है। बट मलेशियन साल में हल्की हल्की आती है, कपूर में भी हल्की हल्की आती है और अपनी देसी साल में भी हल्की हल्की चिटकन आती है। कुछ इस प्रकार से आपको चिटकन दिखाई देती है। तो इससे पहले आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ें कपूर साल, मलेशियन साल और देसी साल में होती ही होती हैं और सूखने के बाद आ जाती हैं। तो ये सब चीज़ों से मत डरिएगा, क्योंकि अगर साखों में चिटकन नहीं आती हल्की हल्की तो समझ लीजिए वो साखू ही नहीं है, क्योंकि साखू बहुत हार्ड लकड़ी होती है, इनकी डेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है, जिनकी वजह से चिटकन आ जाती है। और साखों में कोई भी गांठ आपको नहीं मिलती है। सात आठ फीट में एक आधी गांठ छोटी मोटी मिल गई मिल गई, वरना गांठ नहीं मिलती है। ठीक है, ये हो गई साखू की बात। अब यहाँ पे आप देख लीजिए, ये है जामुन। ये जामुन के डोर फ्रेम बनाए गए हैं और जो ये जामुन है वो बेस्ट क्वालिटी की है, लंबा बोटे का माल है और अच्छी क्वालिटी की जामुन है। इस चौखट को बाथरूम में लगाया जाएगा तो बाथरूम के लिए जामुन, महुआ ये बेस्ट लकड़ियाँ होती हैं, क्योंकि भाई वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा पड़ता है तो पानी वगैरह से कोई ज़्यादा इफेक्ट इनमें नहीं पड़ती है, ना महुए में ना जामुन में। तो ये जामुन की लकड़ी का है और जामुन की लकड़ी जो है पानी वगैरह से सड़ती नहीं है, इसलिए इसको बाथरूम में यूज़ किया जाएगा। और अगर बाथरूम में नीब वगैरह यूज़ करते हैं तो नीब ऐसी है ना कि नीब में अगर पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में पड़ा तो नीब की लकड़ी सड़ जाती है। जामुन की लकड़ी और महुए की लकड़ी में ऐसा नहीं देखा जाता है, क्योंकि पानी वगैरह से इतनी जल्दी सड़न उनमें नहीं पैदा होती, इसलिए इनको जो है बाथरूम में यूज़ करेंगे। kam budget के लिए मैं मानता हूँ जामुन और महुआ और नीब बेस्ट ऑप्शन है, बट ये लकड़ियाँ थोड़ी बहुत सूख जाएँ तभी आप काम करवाइएगा। अगर सूखी नहीं होती हैं तो टेढ़ी होती हैं, थोड़ी बहुत चिटकन भी इनमें आती है। इनमें देखिए चिटकन नहीं आई है, बट ये सूखेगी तो इसमें भी चिटकन आएगी। तो इनको जो है ब्लैक जापान वाइट प्राइमर लगाने के बाद ही इन तीनों लकड़ियों का यूज़ करना है आपको। और हो सकता है अगर साखों में आपने ब्लैक जापान वाइट प्राइमर लगवा दिया तो बहुत अच्छी बात है। वैसे साखों में कोई ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, बट आप लगवा लीजिएगा। तो ये है साखू। तो साखू की अब मैं अच्छाई के बारे में बात करूँ तो इनको अभी बाथरूम में यूज़ किया जाएगा। पानी वगैरह से भी कोई इनमें कोई ज़्यादा इफेक्ट पड़ता भी नहीं है। दूसरी बात ये दीमक वगैरह भी इसको नहीं खा सकती हैं। और तीसरी बात ये ऐठती बैठती नहीं है, ना ही इसमें ज़्यादा चिटकन आती है, जिसमें कि जामुन, महुआ और अपनी नींब वगैरह में बहुत ज़्यादा चिटकन आती है। तो इनमें इतनी चिटकन नहीं देखने को मिलती, ना ही ये टेढ़ी होती हैं।
तो आप जो है साल भी यूज़ कर सकते हैं, आप अब जामुन भी यूज़ कर सकते हैं, महुआ भी यूज़ कर सकते हैं, नीम भी यूज़ कर सकते हैं। पर नीम की चौखट बाथरूम में नहीं लगाने वाली होती क्योंकि वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा पड़ता है, वहाँ पे जामुन या तो महुआ आप यूज़ करिए। जामुन, महुआ और नीम की चौखट बनवाने के बाद इसको तुरंत ही आप जो है दीवार में जाम करवा दीजिएगा, क्योंकि ऐसा होता है नहीं, अगर रखे रखे रहेगी तो लकड़ी ये टेढ़ी हो जाती है, इसलिए इसको दीवार में जाम करवा दीजिए। चाहे जितनी सूखी लकड़ी उसमें ऐंठनपन आ जाती है, तो दीवार में जाम हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। और ये साखू है, और साखू में जो है अगर आप रख भी देंगे एक दो महीना चौखट बनवा के तब भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब भाई इसके कॉस्ट के बारे में बात कर लूँ तो ये मलेशियन साल है। मलेशियन साल जो है वो पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपया Lucknow यूपी का प्राइस मैं बता रहा हूँ, यूपी का। तो ये आपको मिलती है क्यूबिक फिट में पंद्रह सौ से सत्रह सौ रुपये में। अगर running fit की मैं बात करूँ तो वन एट्टी रुपीज़ यानी एक सौ अस्सी रुपये आपको running fit की कॉस्ट आपको पड़ जाती है। पाँच ढाई का रेट मैं बता रहा हूँ, पाँच इंची चौड़ाई और ढाई इंची मोटाई का रेट बता रहा हूँ। तो ये पाँच ढाई में बनी हुई चौखट है और ये एक सौ अस्सी रुपये running fit के हिसाब से आपको मार्केट में कोई भी बना के दे रहा है तो बनवा सकते हैं। बट ये देख लीजिएगा, जो साखू है तो साखू होनी चाहिए, साखू में गांठ नहीं मिलेगी आपको, बहुत प्यारी और स्मूथ लकड़ी होगी और वेट इसका ज़्यादा होगा। और साखू में आती है अपनी मारंडी, तो मारंडी की लकड़ी हल्की बहुत होती है, उसको मत लगवाइएगा, बहुत जल्दी पानी से सड़ जाती है। तो एम आर उबा में आपको इसी प्रकार की क्वालिटी मिल जाती है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपने घर में। एंड स्क्रीन में आपको जामुन और साखू की जो पहचान होती है वो मिल जाएगी कि कोई आपको मिक्सचर करके ना दे दे। तो जामुन और साखू की पहचान इंड स्क्रीन में आपको video मिल जाएगी, जामुन की video मिल जाएगी, महुए की लकड़ी की video मिल जाएगी। तो इंड स्क्रीन में मैं video लगा दूंगा, आप देख लीजिएगा। और ये जो जामुन की चौखट है, और जामुन की जो चौखट है, अगर बेस्ट क्वालिटी की जामुन आप लेते हैं, इस प्रकार की जामुन लेते हैं, तो आपको जो है आठ सौ से साढ़े आठ सौ, नौ सौ रुपये क्यूबिक फिट में आपको मिलती है जामुन की चौखट की जो लकड़ी होती है, पाँच ढाई का माल जो होता है, आठ सौ से नौ सौ रुपये क्यूबिक फिट में मिलती है। और running fit की कॉस्ट बताऊं तो एक सौ दस रुपये से एक सौ पंद्रह रुपये running fit के आसपास आपको जामुन की लकड़ी की चौखट की कॉस्ट मिल जाती है। कोई भी बना के दे रहा तो आप बनवा सकते हैं। और जो मैंने आपको मलेशियन साल की चौखट का रेट बताया है वो एक सौ अस्सी रुपये, उसमें सारा प्राइस इंक्लूड है, लेबर विद मटेरियल। और इनमें भी जो है एक सौ दस से एक सौ पंद्रह रुपये running fit, पाँच ढाई का रेट मैं बता रहा हूँ, पाँच ढाई में बनी हुई चौखट है, तो इनमें भी सारा प्राइस इंक्लूड है। अगर आप चाहते हैं Lucknow यूपी में मेरी शॉप है, आप बनवा सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।